इस गनगौर पर बनाइए आप पुरन पुली माता जी के भोग के लिए। इसको बनाना बहुत ही आसान है। पहले मुझसे भी बनती नहीं थी, अब मैं आसानी से बना लेती हूँ। आज मैं आपको बनाना बताऊंगी puram puli। इस प्रकार से पैकिंग की दाल ले लीजिए। करीब आपको 500 ग्राम दाल लेना है और इस प्रकार से दो कटोरी आपको नाप कर लेना है। यह करीब 500 ग्राम बड़ी कटोरी से दो कटोरी दाल मैंने ली है और इसे दो तीन पानी से आप अच्छे से धो लीजिए और पाँच मिनट डुबो दीजिए। देखिए, दाल में एक उबाल आने के बाद इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर दीजिए तो दाल अच्छे से पक जाएगी। पहले अगर आप डालेंगे कुकर में तो क्या होगा कि बहुत झाग आएंगे, इसलिए कुकर में कुछ देर तपेली में पकाने के बाद कुकर में डाल दीजिए। देखिए, दाल अच्छे से पक चुकी है और मैंने गैस भी निकाल दी है। देखिए, एक भारी तले की कढ़ाई ले, उसमें एक कप पानी गर्म करें और दो से तीन चम्मच इसमें घी डालें। अब हमें गुड़ की बनानी है चाशनी। इस प्रकार से गुड़ को अच्छे से बारीक कर लीजिए और इसकी इस प्रकार से बनाइए चाशनी, क्योंकि चाशनी की जो puram puli बनती है बहुत ही टेस्टी लगती है। यूँ तो आपको फीकी लगेगी, थोड़ा सा गुड़ भी आपको इसमें ऐड करना है और घी भी। ये देखिए, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। थोड़ा सा गुड़ मैं इसमें और डालूंगी। ये देखिए, बहुत अच्छे से चाशनी बन चुकी है और मैश की हुई दाल अब इसको इसमें मिक्स करना है आपको। आप देख सकते हैं इसको पकाने में करीब पाँच मिनट लगेंगे। दाल आपकी अच्छी फरकी होनी चाहिए, गीली नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार से आपको कढ़ाई को अच्छे से पकड़कर इसमें मिक्स करना है। कुछ देर तक इसे आपको पकाना है। देखिए, और मुझे थोड़ा सा कम लग रही थी तो मैंने इसे और अच्छे से पकाया है। आपकी दाल बिल्कुल फरकी होनी चाहिए। अगर आपकी दाल गीली होगी तो आपकी puram puli अच्छी नहीं बनेगी। देखिए, इस प्रकार से थाली में आप ले लीजिए, इसे ठंडा कर दीजिए। ठंडा होने के बाद ही आप puram puli बनाएं। इस प्रकार से आप ठंडा कर दीजिए। थोड़ा सा समय लगता है बनाने में। देखिए, इसका आटा आपको थोड़ा सा कड़क ही गूंथना है और कड़क होगा तो इसकी puram puli बहुत अच्छी बनेगी। देखिए, इस प्रकार से थोड़ी सी लॉन्ग साइज में आपको रोटी बेलना है और मोटी ही रखना है रोटी को, ज़्यादा पतली नहीं बेलना है, नहीं तो भरावन आपका बाहर आ जाएगा। इस प्रकार से आपको इसे पैक कर देना है। थोड़ा सा पानी अगर आपकी इच्छा हो तो लगा सकते हैं अंदर आप। और इस प्रकार से कोई भी अगर आपके पास कटोरी हो तो उससे इस प्रकार से काट लीजिए। इससे बहुत जल्दी बनती है और हल्के हाथों से इस प्रकार से आप इसको इसकी चकरी बना लीजिए। चकरी बनाने के बाद में बिल्कुल हल्के हाथों से आपको बेलना है, ज़्यादा इस पे जोर नहीं डालना है। देखिए, और हल्के हाथों से इसे तवे पर, लोहा का तवा लीजिए, लोहे का तवे पर बहुत अच्छी बनती है puram puli। और इस प्रकार से आप इसमें घी लगा दीजिए, ऊपर भी और नीचे भी। पहले ही तवे को आप घी लगाकर चिकना कर लीजिए। देखिए, एक थाल मैंने सेक ली है और फिर इसे पलट दिया है। दूसरी थाल भी आप इसी प्रकार से सेक लीजिए।
पलटकर बिल्कुल आपको आसानी से पलटना है, बहुत जल्दी नहीं करना है, नहीं तो आपकी puram puli टूट जाएगी। देखिए puram puli बहुत अच्छे से फूल चुकी है, आप देख सकते हैं, और घी भी दोनों साइड में अच्छे से लगा दिया है। देखिए फूलने लगी, थोड़ी सी हवा निकल गई। और तवे को आपको बिल्कुल मीडियम रखना है। देखिए इस प्रकार से घी लगा दीजिए, गरम गरम puram puli में आपको घी लगाना है। बहुत अच्छी बनी है puram puli, आप देख सकते हैं। देखिए इस प्रकार से मैंने दूसरी भी बना ली, दोनों puram puli मैंने बना ली है। इसी प्रकार से आप सभी puram puli बना लीजिए, आप देख सकते हैं। और इस प्रकार से आपको लोहे का तवा ही लेना है। लोहे के तवे पर puram puli बहुत अच्छी बनती है, चिपकती नहीं है। भारी तले का लोहे का आपको तवा लेना है। और देखिए इस प्रकार से आपको बिल्कुल मेरी टूटी नहीं है और फूली हुई बहुत अच्छी puram puli बनी है। इसको आपको गरम गरम ही सर्व करना है, ये नहीं कि बहुत देर तक आपने रख दी है, बहुत स्टॉक कर लिए बनाकर, हाथों हाथ इसे ही गर्मा गर्म सर्व करें। देखिए इसी प्रकार से बिल्कुल फूटी नहीं है मेरी puram puli और बहुत अच्छे से बनी है।